गेहूँ की घरेलू कीमतों में उछाल। जी हाँ, अभी एक बार फिर से गेहूँ की कीमतों में उछाल आता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको बता दें कि सरकार ने गेहूँ के आटे, मैदा और सूजी के भारत से निर्यात पर रोक लगा दी है। सरकार ने कीमतों में जारी बढ़ोतरी को रोकने के लिए यह फैसला किया। इससे पहले मई की शुरुआत में भी सरकार ने गेहूँ के निर्यात पर रोक लगा दी थी। वहीं पिछले सप्ताह कैबिनेट से मिली मंजूरी के क्रम में यह आदेश को जारी करते हुए डीजीएफटी ने कहा कि यह कदम इन वस्तुओं की कीमतों में काबू पाने के लिए उठाया गया है। फिर भी कुछ मामलों में भारत सरकार की अनुमति के साथ इन वस्तुओं के निर्यात के लिए मंजूरी दी जाएगी। आपको बता दें कि डीजीएफटी की अधिसूचना के अनुसार अब आइटम्स यानी कि गेहूँ या मेसलिन आटा, मैदा, सेमोलिन यानी रवा और सिरगी, होलमील आटा, इन सब के निर्यात के लिए भी मंजूरी लेने की जरूरत होगी। सूजी में रवा और सिरगी भी शामिल हैं। इसमें कहा गया है कि विदेशी व्यापार नीति 2015-20 के खास प्रावधान इस अधिसूचना के तहत लागू नहीं होंगे। वहीं 25 अगस्त को सरकार ने commodity की बढ़ती कीमतों को काबू करने के लिए गेहूँ और मैसलिन के आटे के निर्यात पर रोक लगा दी थी। यह फैसला cabinet committee on economic affairs की एक मीटिंग में लिया गया। रूस और यूक्रेन गेहूँ के सबसे बड़े निर्यातक हैं, जिनकी गेहूँ के वैश्विक व्यापार में लगभग 25 फीसदी हिस्सेदारी है। दोनों देशों के बीच जंग के बाद गेहूँ की वैश्विक सप्लाई चेन प्रभावित हो चुकी है, जिससे भारतीय गेहूँ की मांग बढ़ रही है। नतीजतन घरेलू बाजार में गेहूँ की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है और जिसको देखते हुए सरकार ने यह बड़ा फैसला किया। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालयों के आंकड़ों के अनुसार अप्रैल 2022 से जुलाई 2022 के दौरान 2021 की इसी अवधि की तुलना में भारत से गेहूँ के आटे के निर्यात में 200 फीसद की बढ़ोतरी देखने को मिली है। 2021-22 में भारत ने 24.6 करोड़ डॉलर मूल्य के गेहूँ के आटे का निर्यात किया। वहीं अगर वर्तमान की बात करें तो वर्तमान वित्त में अप्रैल से जुलाई के बीच में ही 12.8 करोड़ डॉलर आटे का निर्यात हो चुका है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के मुताबिक 22 अगस्त को भारत में गेहूँ का औसत खुदरा मूल्य इकतीस रुपए चार पैसे के आसपास प्रति किलोग्राम रहा, जो पिछले साल के मुकाबले 22 फीसदी अधिक है। एक साल पहले इसी अवधि में गेहूँ की कीमत पच्चीस दशमलव चार एक रुपए यानी पच्चीस रुपए इकतालीस पैसे प्रति किलोग्राम के आसपास थी। वहीं गेहूँ के आटे के दाम में औसतन सत्रह फीसद की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। गेहूँ का आटा पैंतीस रुपए सत्रह पैसे प्रति किलोग्राम हो गया है, जो पहले तीस रुपए चार पैसे के आसपास था। Bureau report, market times TV.